दोस्तों, हम लोग हिंदुस्तानी हैं और यह हमारा फर्ज है कि हम हिंदुस्तान के बारे में सब कुछ पता लगाएं, जिससे हमें भी हिंदुस्तानी होने पर गर्व होगा। जो लोग हिंदुस्तान को एक गरीब और पिछड़ा देश समझ रहे थे, उन्हें यह वीडियो जरूर देखना चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान कहां से कहां तक पहुंच गया है शायद आप लोगों को यह पता नहीं होगा। तो इस वीडियो में हम लोग हमारे भारत देश के बारे में बहुत सारी मजेदार और अनसुनी तथ्यों को पता लगाएंगे, जो शायद आपने पहले कभी सुना नहीं होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही मजेदार और रोचक वीडियो आप तक पहुंच सके। आप लोग भारत के इतिहास के बारे में तो जरूर पढ़े होंगे। आपने यह भी सुना होगा कि हर कोई हमारे भारत देश को आक्रमण करके उसे राज करना चाहा, पर आप लोग कभी यह नहीं सुना होगा कि भारत कभी भी पहले किसी देश पर आक्रमण किया है। भले ही भारत देश के पास बहुत सारे आधुनिक हथियार पहले से ही मौजूद थे। आप लोग क्रिकेट के बारे में सारी जानकारी रखते होंगे, पर आपको भारत के कबड्डी टीम के बारे में पता नहीं होगा। भारत का कबड्डी टीम छह बार कबड्डी विश्व कप जीत चुका है, जो एक महान बात है। भारत के लोग सोना खरीदने के बहुत शौकीन होते हैं, इसलिए सोना खरीदने में भारत देश दुनिया के सभी देशों को पीछे छोड़ चुका है। विश्व का लगभग बारह फीसदी सोना भारत के महिलाओं के पास है। क्या आपको पता है इंडियन रेलवे में कितने कर्मचारी काम करते हैं? यह जानकर हैरानी होगी कि इंडियन रेलवे में नियुक्त कर्मचारी की संख्या लगभग तेरह लाख के करीब है, जो कई छोटे मोटे देश जैसे थाईलैंड, आइसलैंड की जनसंख्या से भी ज्यादा है। भारत के पास विश्व का सबसे बड़ा डाक विभाग है। आप भारत के किसी भी कोने में पहुंच जाए, आपको भारतीय डाक सेवा जरूर मिल जाएगा। और ये विभाग सबसे पुरातन है, वहीं इसके बगैर कोई भी ऑफिशियल काम नहीं होता। और आपको यह पता नहीं होगा कि भारत में एक तैरता हुआ डाक ऑफिस भी है। यही तैरता हुआ पोस्ट ऑफिस कश्मीर के डाल नामक झील के ऊपर स्थापित है। सिर्फ यही नहीं, भारत में एक तैरता हुआ नेशनल पार्क भी है, जो मणिपुर के लोकटक नामक झील के ऊपर बसा हुआ है। आप तो ये जानते होंगे कि भारत में विभिन्न भाषाओं के लोग रहते हैं। भारत में सबसे ज्यादा हिंदी भाषा को बोला जाता है, उसके बाद अंग्रेजी भाषा को ज्यादा व्यवहार किया जाता है। इसलिए भारत सरकार ने कुल तेईस भाषाओं को राष्ट्र मान्यता दिया है। भारत देश अंतरिक्ष के कामों में दुनिया के पहले पांच देशों में शामिल है। आप लोगों को यह पता होगा कि भारत का अंतरिक्ष कामों का बजट कम होने के बावजूद भी भारत बहुत ही आगे निकल चुका है, क्योंकि भारत पहले ही प्रयास में मार्स ग्रह पर अंतरिक्ष यान भेज दिया था। मार्स ग्रह पर सबसे पहले भारत ने ही पानी की खोज की थी। आपको यह पता होगा कि कुंभ मेले में करोड़ों लोग इकट्ठा होते हैं। क्या आपको यह पता है कि इसी कुंभ मेले को अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है?
भारत में विश्व के सभी देशों में से ज्यादा शाकाहारी खाने वाले लोग हैं, इसलिए भारत के हर स्थान पर शाकाहारी रेस्टोरेंट मिल जाएगा। भारत के लोग विभिन्न प्रकार के मसालेदार खाना को पसंद करते हैं, इसलिए भारत में कई तरह के मसालों का उत्पादन किया जाता है। विश्व का लगभग सत्तर फीसदी मसाला भारत में ही बनाया जाता है। भारत में सबसे बड़ा मोंटेसरी स्कूल उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले में है। इस विद्यालय के कुल विद्यार्थी पचपन हजार से भी ज्यादा है और यह विद्यालय ग्रीनिज बुक में दो हज़ार उन्नीस से स्थापित हुआ है। विश्व का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट भारत के बीकानेर जिले में स्थापित है, जिसकी कुल क्षमता दो हज़ार दो सौ पैंतालीस मेगावाट है, जिसके कारण भारत के ऊपर सारे विश्व का नजर है। और एक मजेदार बात भी सुन लीजिए, डॉल्फिन को भारत सरकार ने नॉन ह्यूमन व्यक्ति के नाम से नामित किया है और इसमें कहा गया है कि डॉल्फिन को एक इंसान के जैसा व्यवहार करने के लिए। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखना और चैनल को सब्सक्राइब।